जय Hind friends, welcome to examroad. आपका हमारे एग्जाम रोड चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज हम कक्षा दस के वास्तविक संख्या पहली इकाई के लेक्चर फाइव पे चर्चा करेंगे। दोस्तों, आइए हम लोग देखते हैं कुछ क्वेश्चन जो आपके बोर्ड एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण हैं। ठीक है, पहला क्वेश्चन है, यदि दो धनात्मक पूर्णांकों a और b को a बराबर x power three y power two और b b बराबर x into y power three के रूप में व्यक्त किया गया जाए, कमा x और y अभाज्य संख्याएं हैं तो H C F A comma B है। यानी आपसे पूछ रहा है a और b का एच सी एफ, ए बराबर वैल्यू जो दिया गया है और b बराबर जो वैल्यू दिया गया है उसमें a और b का एच सी एफ पूछा है। ठीक है, तो सॉल्व करते हैं इसको। आइए, दिया है a बराबर x power three into y power two, b बराबर x into y power three. देखिए, हमें a और b का वैल्यू जो दिया हुआ है उसका एच सी एफ निकालने के लिए पहले हम इन दोनों का क्या करेंगे, गुणनखंड करेंगे। उसके बाद इन दोनों में जो कॉमन रहेगा, इन दोनों में जो कॉमन रहेगा वही आपका क्या होगा, एच सी एफ होगा। ठीक है, तो आइए पहले हम लोग इसका गुणनखंड करते हैं। तो x power three into y power two, इसका गुणनखंड करेंगे तो क्या होगा, x इन पावर थ्री का हम लिखेंगे तीन बार, x power three है इसलिए इसको तीन बार मल्टीप्लाई के रूप में लिखेंगे। ठीक है, x into x into x, y power two है, इसको क्या करेंगे, मल्टीप्लाई के रूप में तीन दो बार लिखेंगे। ठीक है, अगला b बराबर x into y power three है। ठीक है, तो इसको हम क्या करेंगे, x है एक, इसके पावर एक ही है तो हम x ही लिखेंगे, इंटू y power three है तो y तीन बार है तो मैं इसको क्या करूंगा, तीन थ्री टाइम लिखूंगा, y into y into y. ठीक है, अब हम लोग देखेंगे कि इन दोनों में कॉमन कौन सा है, कौन कौन सा कॉमन है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर एक x है, ठीक है, यहाँ पे एक x है, अब यहाँ पे दो x है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे अब x नहीं है तो ये आपका कॉमन नहीं हुआ। अब नेक्स्ट नेक्स्ट अब यहाँ पे y है, यहाँ भी y है, अब यहाँ भी y है, यहाँ भी y है। अब जो यहाँ y है, y यहाँ पे है तो ऊपर y नहीं है। ठीक है, तो इसलिए क्या होगा, y common नहीं होगा और आपका x इंटू एक्स भी कॉमन नहीं था। ठीक है, तो कॉमन क्या क्या है आपका, x है तो इसमें से एक x मैंने लिख लिया। अब यहाँ पे y है, यहाँ पर भी y है तो मैंने y लिख लिया।
यहाँ भी y था, यहाँ भी y था, तो मैंने एक जगह से y उठा लाया, ठीक है। तो आपका क्या होगा, x को मैंने x लिखा, y का y में मल्टीप्लाई होता है तो मल्टीप्लाई में क्या होता है, पावर को ऐड कर दिया जाता है, ठीक है। जब आपका बेस सेम होता है तो पावर को ऐड कर दिया जाता है मल्टीप्लाई में। तो यहाँ y पावर क्या होगा, टू हो जाएगा, वन वन टू हो जाएगा। तो आपका मस क्या होगा, आपका एच सी एफ यानी ए बी का एच सी एफ क्या होगा, x into y power two, ठीक है। तो आपका ऑप्शन क्या सही होगा, x into y power two, ठीक है, आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। आइए हम लोग अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो 2020 के बोर्ड एग्जाम में आया हुआ है, ठीक है। आइए क्वेश्चन नंबर दो, पंद्रह, अठारह और चौबीस का लस है। ऑप्शन ए है नाइन्टी, ऑप्शन बी है वन हंड्रेड ट्वेंटी, ऑप्शन सी है टू हंड्रेड फोर्टी, ऑप्शन डी है थ्री हंड्रेड सिक्सटी, ठीक है। अब इसको हमको लस निकालने के लिए गुणनखंड विधि का प्रयोग करना पड़ेगा। तो पहले हम क्या करेंगे, गुणनखंड विधि के सहायता से पंद्रह, अठारह और चौबीस का क्या करेंगे, गुणनखंड निकालेंगे, ठीक है। तो आइए हम लोग क्या करते हैं, गुणनखंड देखते हैं, ठीक है। अब पंद्रह, अठारह, चौबीस लिखा, पहले हम दो से काटेंगे, दो से पंद्रह को कटेगा नहीं, अठारह कटा नौ आ गया, चौबीस कटा बारह आ गया, ठीक है। फिर दो से पंद्रह कटेगा नहीं, नौ कटेगा नहीं, मैंने सेम उतार लिया, बारह को मैंने काटा छह बार आ गया, फिर दो से पंद्रह तो कटेगा नहीं, नौ भी नहीं कटेगा, सेम उतार लिया, फिर छह को मैंने काटा तो तीन बार में कट गया, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप तीन का, क्योंकि अब दो से कोई कटेगा नहीं नंबर, तो हम तीन लाए, तीन से पंद्रह को काटा तो पांच बार में कटा, तीन से नौ को काटा तो तीन बार में कटा, तीन से एक बार में तीन क्या हुआ, कट गया। अब फिर तीन से जाएंगे, तीन से पांच कटेगा नहीं, मैंने सेम उतार लिया, तीन से तीन कट गया, एक आ गया, बाकी एक को वैसे ही उतार दिया। फिर पाँच से पाँच एक बार में कट गया, बाकी एक एक उतार दिया मैंने, ठीक है, आपका कंप्लीट हुआ गुणनखंड। अब देखिए टू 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 थ्री बार आया हुआ है, मैंने टू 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 थ्री बार लिख लिया। उसके बाद थ्री इंटू थ्री दो बार आया हुआ है, थ्री थ्री दो बार लिख लिया। फाइव है एक बार, तो एक बार मैंने फाइव लिख लिया मल्टीप्लाई में, ठीक है। उसके बाद two into two into two कितना होगा, एट होगा, ठीक है, मैंने एट लिखा, मल्टीप्लाई है मल्टीप्लाई लिखा। थ्री इंटू थ्री मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन आएगा, इंटू फाइव, फाइव का फाइव लिख लिया।
ठीक है, अब देखिए एट और नाइन का मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवेंटी टू हो जाएगा, इंटू फाइव को मैंने सेम उतार लिया। अब फाइव टू ज़ा टेन का जीरो हो गया, वन कैरी, फाइव का सेवन मल्टीप्लाई करेंगे तो थर्टी फाइव होगा और वन ऐड करेंगे तो थर्टी सिक्स हो जाएगा हो जाएगा। तो आपका लस कितना आया, थ्री हंड्रेड सिक्सटी, ठीक है, तीन सौ साठ आ गया। तो आपका ऑप्शन कौन सा सही होगा, आपका ऑप्शन डी सही होगा। तो दोस्तों आशा करते हैं आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आया होगा question number first, question number second. तो दोस्तों आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करिएगा, चैनल पर नए हो तो इसको सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।